अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे Blueberry Cupcakes, जिसके लिए मैंने लिया है वन टीस्पून vanilla का एसेंस और वन थर्टी ग्राम मैंने मैदा लिया है। उसके साथ ही वन थर्टी ग्राम जो है वो बटर या margarine लेंगे। वन थर्टी ग्राम्स ही हमें sugar भी लेनी है। फोर टेबल स्पून उसके लिए milk लेंगे, हाफ़ टी स्पून salt लेंगे और दो से तीन जो है वो medium size के हम अंडे ले लेंगे। हाफ़ कप ब्लूबेरीज़ लेंगे, मैंने फ्रोज़न ली हैं। वन टीस्पून baking powder लेंगे। तो चलिए अब हम बनाते हैं। सबसे पहले एक बोल लेंगे और उसके अंदर हम लोग बटर को जो है वो फ्लफ़ी कर लेंगे। दो से तीन मिनट तक बीट करेंगे। उसके बाद हम इसके अंदर जो है वो sugar ऐड कर लेंगे वन थर्टी ग्राम्स और इसको भी हम लोग अच्छे से कंबाइन कर लेंगे। अब हम इसके अंदर वन बाय वन जो है वो एग डालेंगे। पहले एग डालेंगे, उसके बाद उसे बीट करेंगे। अब हम साइड से स्क्रेप ऑफ कर लेंगे ताकि एक्सेस जो बैटर है वो साइड्स पर लगा ना रहे। और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे सेकंड जो हमने एग लिया था यानी अंडा, और इसको भी हम बीट कर लेंगे। सेम मेजरमेंट के साथ आप तीन अंडे भी यूज़ कर सकते हैं और दो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे वन टीस्पून जो है vanilla का एसेंस और इसको भी हम बीट कर लेंगे। थ्री मिनट्स तक बीट करना है। उसके बाद एक छन्नी की मदद से हम मैदा, baking powder और salt जो है उसको छान लेंगे। इससे ये होगा कि हमारे जो मैदा है और baking powder और salt है वो सिफ्ट हो जाएगा, यानी कि उसमें एयर शामिल हो जाएगी। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे स्पैचुला की मदद से ताकि ये मिक्सचर जो है वो उड़े नहीं जब हम बीट करें। अब हम इसे बीट करेंगे जब तक ये अच्छा सा कंबाइन नहीं हो जाता। फोर टेबल स्पून जो हमने milk लिया था वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे अब, और इसको अच्छा सा स्मूथ सा एक बैटर बना लेंगे। बैटर बना लेंगे। उसके बाद जब बैटर कुछ इस तरीके का दिखेगा तो हम मशीन को बंद कर देंगे और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे ब्लूबेरीज़। मैंने हाफ कप ब्लूबेरीज़ लिए और उसको हम स्पैचुला की मदद से जो है वो आ, मिक्स कर लेंगे। और आप कोई भी फ्रूट ऐड कर सकते हैं इसकी जगह, अगर आपको दूसरा फ्रूट ऐड करना है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। अब जो है हम इस बैटर को बेक करेंगे। तो सबसे पहले इसको cupcake के मोल्ड में डालेंगे। तो मैंने लिए एक मफ़िन ट्रे, इसको मैंने ग्रीस कर लिया है ऑयल से। मैंने इसमें cupcake के जो लाइनर्स हैं वो डाल दिए हैं और उसको मैं लाइटली सा ग्रीस कर दूंगी ऑयल से ताकि जो बैटर है या cupcake इसमें स्टिक ना हो। अब मैं जो है स्कूप लूँगी आइसक्रीम का, उससे जो है मैं बैटर डिस्ट्रीब्यूट करूँगी, या आप जिस तरीके से भी डालना चाहते हैं आप डाल लें। वैसे normally one third cup each cupcake के लाइनर में जाना चाहिए ताकि हमारी मफ़िन जो है वो अच्छी सी बने। तो अब हम इसको अच्छे से तीन से चार दफ़ा टैप कर लेंगे और इसके ऊपर जो है ब्लूबेरीज़ भी स्प्रिंकल कर देंगे ताकि ब्लूबेरीज़ जो है वो सरफेस पे हमें दिखें। अब जो हम इसको बेक करेंगे थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए प्री हीटेड ओवन में वन एटी डिग्री पे, और फोर्टी मिनट्स बाद आप देख सकते हैं ये बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। इसमें नाइफ़ डाल के आपको दिखाती हूँ कितने ज़बरदस्त हमारे cupcake जो हैं वो रेडी हो गए हैं। अब हम इसको जो है वो ठंडा कर लेंगे कूलिंग रैक पे और उसके बाद जो है हम इसको एंजॉय करेंगे। तो तैयार है हमारे मज़ेदार cupcakes. इस recipe को आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है आपको ये recipe पसंद आई होगी। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।